Welcome back to my channel facts and me in hindi. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, अगर हम आजकल की जनरेशन की बात करें तो हर दस में से एक इंसान ऐसा है जिसको वीक में एक बार सिर दर्द होता ही होता है। ये सिर दर्द होने पर आप या तो टैबलेट लेते हैं या सो जाते हैं, लेकिन आपने कभी ये गौर किया है कि इस तरह का सिर दर्द आपको क्यों होता है? मैं किसी बीमारी की वजह से होने वाले सिर दर्द की बात नहीं कर रहे हैं और आज हम बात कर रहे हैं आपके कुछ कंडीशंस पे जिसके कारण से आपको ये सिर दर्द होता है। कुछ हमारी डाइट में कुछ कमी होती है, कुछ न्यूट्रिशंस में कमी होती है जिसके कारण से आपको ये दर्द महसूस होता है। लेकिन हम सोचते हैं कि बस ये है और हम कुछ टैबलेट ले लेते हैं और इससे रिलीफ पा लेते हैं, लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं और रेगुलर तौर पर ऐसा करते हैं तो इसके कारण से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। आगे जाके ये आपकी हेल्थ के साथ आ, कोई बीमारी का रूप ले सकते हैं। तो आपको सिर दर्द किस वजह से हो रहा है, चलिए आज हम जानते हैं उन कारणों की वजह से जो कि आपकी बॉडी में किसी चीज़ की कमी के कारण से आपको ये सिर दर्द होता है। हाँ फ्रेंड्स, हम अपनी डाइट पर और अपनी लाइफ स्टाइल पर बहुत ध्यान देते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा भागदौड़ है कि हमें अपनी खाने पीने और बहुत सारी चीज़ों पर ध्यान पूरी तरीके से ध्यान देने का समय नहीं मिलता और हमें जो सामने फर्स्ट आता है हम उसको खा लेते हैं, जो झटपट मिल जाता है उसको खा लेते हैं। हमारी न्यूट्रिशंस वैल्यू कम हो गई है। तो ऐसे में हमारी बॉडी में बहुत सारी चीज़ों की कमी हो जाती है जिसकी वजह से हमें इस तरह का सिर दर्द देखने को मिलता है। इसमें सबसे बड़ा कारण तो स्ट्रेस ही है, क्योंकि हमें इतने सारे काम होते हैं, टाइम उतना ही है, इतनी सारी भागदौड़ करनी होती है, सारी चीज़ें मैनेज करनी होती हैं। जब हमें स्ट्रेस बढ़ता है तो इसके कारण से सिर दर्द शुरू हो जाता है। तो स्ट्रेस से रिलीफ जरूर आपको रहना चाहिए, स्ट्रेस फ्री रहना चाहिए ताकि आपको इस तरह की हेडेक ना हो। और इस पर भी मैंने प्रीवियस में वीडियो बनाई थी कि आप स्ट्रेस से कैसे दूर रह सकते हैं, स्ट्रेस रिलीफ कैसे कर सकते हैं। तो आ, सबसे पहले हम बात करते हैं किस कारण से आपको ये सिर दर्द होता है। इसमें सबसे पहले होता है विटामिन डी की कमी। विटामिन डी का सोर्स वैसे तो सूरज है और अगर आप दस मिनट के लिए सूरज की रोशनी में रहते हैं तो ये इसकी सफिशिएंट जो है आपको मिल जाता है। विटामिन डी जो होता है ये आपकी किडनी के द्वारा रिलीज किया जाता है। तो विटामिन डी जो होता है आपकी बॉडी के फंक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, या आपकी बोन्स के लिए भी जरूरी होता है। विटामिन डी की कमी आजकल बहुत कॉमन हो गई है, महिलाओं में तो बहुत ही कॉमन है, क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि सुबह की धूप के दस मिनट जो है वो आप ले। और इसके अलावा अगर आप धूप में जाते भी हैं तो पूरी तरीके से या तो आपके cover होते हैं या फिर आपने सनस्क्रीन अप्लाई की होती है, जिसके कारण हमारे बॉडी को जितनी विटामिन डी की ज़रूरत होती है वो मिल नहीं पाती है, जिसके कारण से आपको सिर दर्द रहने लगता है। अगर आपको सिर दर्द विटामिन डी की कमी से हो रहा है तो आप इसको कुछ फूड द्वारा ले सकते हैं, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट हैं, दूध है, दही है, या फिर आप कुछ सप्लीमेंट ले सकते हैं जो कि विटामिन डी के लिए दिए जाते हैं। और धूप की रोशनी में भी आप रह सकते हैं। विटामिन डी की समुचित मात्रा आपको लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये आपके ओवरऑल हेल्थ के लिए ज़रूरी होती है, आपके माइंड के लिए ज़रूरी होती है और सिर दर्द से ये रिलीफ देती है। लेकिन हमेशा याद रखें, अगर आप कोई सप्लीमेंट के थ्रू विटामिन डी ले रहे हैं तो बिना डॉक्टरी सलाह के ना लें, क्योंकि विटामिन डी की अधिक मात्रा भी आपको नुकसान पहुंचा सकती है। नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो ये रिसर्च जो की गई थी, ये रिसर्च में ही साबित हुआ है कि इन चीज़ों की वजह से ही सिर दर्द होता है। और ये रिसर्च की थी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ने की थी और इसके मुताबिक जो है अगर हम बात करें विटामिन डी की क्वांटिटी की तो उन्नीस से सत्तर साल के जो इंसान होते हैं उनमें छह सौ आई यू यानी इंटरनेशनल यूनिट जो होती हैं उतनी विटामिन डी की ज़रूरत होती है। विटामिन डी अगर हम इकहत्तर ईयर से अधिक वाले लोगों की बात करें तो इनको आठ सौ आई you international units की ज़रूरत होती है। तो विटामिन डी के सोर्स जैसे कि मैंने कहा, आप सूर्य की रोशनी से ले सकते हैं, सप्लीमेंट से ले सकते हैं, या फिर आप कुछ फूड प्रोडक्ट से ले सकते हैं, मिल्क प्रोडक्ट से ले सकते हैं, दूध, दही या फैटी फिश जो है इनमें विटामिन डी जो है अच्छी मात्रा में होता है। इसके अलावा काले चने जो होते हैं, छोले जिन्हें हम बोलते हैं, उनमें भी विटामिन डी अच्छी मात्रा में होता है, तो आप ये भी ले सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ की कमी होती है जिसके कारण से आपको सिर दर्द होता है, वो होता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की कमी से भी आपके सिर में दर्द रह सकता है, क्योंकि ये आपकी मांसपेशियों को रिलैक्स करने का काम करता है। तो ये आपके बॉडी में मिनरल्स और नर्वस सिस्टम, मसल्स में जो है रेगुलेट करता है और इसकी कमी से आपको सिर दर्द होता है। तो इसको ये इसका मेन काम होता है आपके बी पी को कंट्रोल करना। तो जब जब भी आपका बी पी हाई होता है, आपने देखा है आपका सिर जो है भारी हो जाता है, इसलिए इससे इसको भी मैनेज करना ज़रूरी है। और इस इसकी कमी से आपको माइग्रेन भी हो सकता है। माइग्रेन का जो दर्द होता है बहुत तेज होता है और बहुत सारी चीज़ों के के प्रति सेंसिटिविटी उसमें आ जाती है, जैसे कि लाइट, तेज म्यूजिक, और ये इसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा बिगड़ती ही जाती है अगर आप इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं कराते हैं। तो माइग्रेन की समस्या से भी आपको मैग्नीशियम जो है रिलीफ देता है। तो ये आपको मिलता है दाल, नट्स, इसके अलावा हरी सब्जियां, दूध, दही में मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में होता है। इसके अलावा सिर दर्द का एक और कारण होता है डिहाइड्रेशन या पानी की कमी हो जाना, जो कि कई बार हम इतने बिजी होते हैं कि पानी कितना पीना है, कब पीना है, इसका हमें ध्यान ही नहीं रहता है। तो ऐसे में आपकी बॉडी में पानी की कमी होती है या आप कोई मेहनत वाला काम करते हैं उसके बाद आपने देखा होगा आपको सिर दर्द महसूस होता है। तो पानी हमारी मांसपेशियों के लिए, हमारी बॉडी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो पानी की जब भी कमी होती है तो आपको सिर दर्द फील हो सकता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए। पानी की जो मात्रा होती है हमारी बी पी को भी कंट्रोल करती है और हमारी बॉडी से टॉक्सिन्स को भी बाहर निकालती है।
अगर आपको पानी प्लेन पीने में मज़ा नहीं आता है या आप नहीं पी पाते हैं तो इसमें कोई फ्लेवर डाल सकते हैं, जैसे कि कुकुम्बर डाल सकते हैं या कोई फ्रूट जूस डाल सकते हैं और आप इसको पीजिए। तो एक इंसान को मिनिमम ढाई से तीन लीटर पानी एक दिन में ज़रूर पीना चाहिए। इसके बाद विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से भी आपको सिर दर्द की समस्या रह सकती है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है आपका खाना पचाने में हेल्प करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, तो ये आपके बॉडी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है और ये आपकी मांसपेशियों और नसों को स्वस्थ बनाने के लिए भी इम्पोर्टेंट होता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व में vitamin B one, B two, B three, B five, B six जो है बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। ये आपको साबुत अनाज, सब्जियां, फल से मिल जाते हैं, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है। इसकी कमी से कई बार लोगों को पैरालाइज तक हो जाते हैं क्योंकि ये आपकी मांसपेशियों के लिए, मसल्स के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है। इसकी कितनी कितनी क्वांटिटी एक इंसान में सफिशिएंट होती है, तो उन्नीस साल से लेकर के आ, मेल की बात करें तो इनको one point three M G जो है ट्वेल्व की ज़रूरत होती है। महिला में one point one M G की ज़रूरत होती है। अगर प्रेग्नेंट है तो इसके, या फिर आप ब्रेस्ट फीडिंग महिला है तो इसके लिए वन पॉइंट फोर से लेकर वन पॉइंट सिक्स तक एम जी की ज़रूरत होती है। इसके अलावा फॉलिक एसिड है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है इम्पोर्टेंट होते हैं, तो ये आपको अपनी डाइट में शामिल करने हैं। इसके अलावा सोडियम की कमी से भी आपका सिर दर्द होता है। तो सोडियम यानी आपकी बॉडी में नमक की कमी हो जाती है तो आपको सिर दर्द होने लगता है। तो कई बार आपको उल्टियाँ बहुत ज़्यादा हो रही है या दस्त लग रहे हैं या फिर आपकी बॉडी से पसीना जो है बहुत ज़्यादा निकल जाता है, तो आपको ये नमक की कमी या सोडियम की कमी आपकी बॉडी में हो जाती है, जो कि आपकी मांसपेशियों के लिए इम्पोर्टेंट होती है। तो इसलिए अगर आपको बॉडी में ऐसा लग रहा है कमजोरी आ रही है या आपकी ऐंठन हो रही है तो आप थोड़ा सा नमक ले सकते हैं और सिर दर्द से राहत पा सकते हैं। तो ये इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करता है। अगर आप सिंपल नमक का पानी नहीं ले सकते तो इलेक्ट्रॉल पाउडर जो होता है उसको भी ले सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं, ये इस इन चीज़ों की आपकी बॉडी में कमी होती है जिसके कारण से आपको ये दर्द होता है। अब इस तरह का जो दर्द होता है वो लगातार नहीं रहता है, ये जब भी आपकी बॉडी में इन सभी चीज़ों की कमी होने लगती है तब आपको ये फील होता है। तो आप इसको तुरंत ले सकते हैं, तो इससे तुरंत आपको आराम भी मिल जाता है। लेकिन आप इनको अपनी डाइट में जरूर शामिल करें और हेल्दी डाइट लेते रहें ताकि आपको इस तरह के बार बार होने वाले हेडेक से परेशानी ना हो। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।